बोडी बिल्डिंग, हेल्थ टिप्स एंड ब्यूटि टिप्स जानने के लिए सब्सक्राइब करें मसल फॉर यू को और दबाईए इस बेल आइकन को सो देट आप ऐसी वीडियो मिस्ना कर पाएं वेलकम अपनी बोडी को एक सही आगार देना या यूँ कहें बोडी को फिट रखना तो आप एक बात जरूर जान लीजिए कि बोडी बनाने के लिए या बोडी को फिट रखने के लिए आपको डाइट पर ध्यान दे रहा होगा और साथ ही आपके डाइट से आने वाले प्रोटीन पर भी तो अगर आप जानना चाहते हैं सबसे अच्छे प्रोटीन की सोर्सेस जो आपको मंचया है रिजल्ट पाने में मदद करें तो मसल फूर यू के इस वीडियो के साथ बने रहे वीडियो शुरू करने इस पहले मसल फूर यू को सबस्क्राइब करें देन बेल एकों को तो बहिए जैसे आप मसल फूर यू के लेटिस्ट वीडियो से अवगत रहें नमबर वन पर है अंडा एक पूरे अंडे में लगवग 7 ग्राम तक प्रोटीन होता है यदि आपको कोलिस्ट्रोल की समस्या ना हो तो पूरे अंडे का सेवन किया जा सकता है अंडे में प्रोटीन के साथ बहुत सारे विटामिन्स होते हैं जैसे विटामिन A, D, E इत्यादी इसके अलावा अंडा सस्ता भी होता है और इसके इस्तमाल करने के लिए आप इसे उबाल करके खाएं इस बात का आप ध्यान रखिए कि अगर आप पूरे अंडे का सेवन करेंगे तो उसके बीच के पार्ट में येलो पार्ट में बहुत ही जादा फैट होता है तो अगर आपको से प्रोटीन चाहिए तो आप येलो पार्ट को निकाल दीजिए नमबर दो पर है दूद एक लिटर दूद में लगवक 30 ग्राम तक प्रोटीन होता है यदि आपका लक्ष मास्पेशिया बनाना है तब आप दिन में एक लिटर दूद का सेवन कर सकते हैं अगर आपका लक्ष चर्वी घटाना है तब कम फैट वाले दूद का आप इस्तमाल करें दूद कम्प्लीट प्रोटीन का एक महत्पुन स्त्रोथ है साथी उसके साथ-साथ उसमें विटामिन और केल्शियम भी पूरी मात्राम पाए जाता है नमबर तीन पर है चिकन ब्रेश्ट 100 ग्राम चिकन ब्रेश्ट में लगबग 26 ग्राम तक प्रोटीन पाए जाता है चिकन ब्रेश्ट में फैट और कार्ब कम होता है अगर बिना चेट भी बढ़ा है मास पेशिय बढ़ानी है तो चिकन ब्रेश्ट प्रूटीन का एक बहुत ही अच्छा इस्तरोत है नमबर फूर पर है कॉटेज पनीर 100 ग्राम कॉटेज पनीर में लगभग 18 ग्राम तक प्रूटीन होता है कॉटेज पनीर में पाए जाने वाला प्रूटीन धीमी गती से ब्रेक डाउन होता है इसलिए रात की समय कॉटेज पनीर के इस्तमाल करना सही होता है नमबर फाइब पर है सोया चंक्स 100 ग्राम सोया चंक्स में लगभग 50 ग्राम तक प्रूटीन होता है सोया चेंग्स में प्रोटीन, कार्प्स और अगुलंशिल फाइबर पाए जाता है उच्छ कोलेस्ट्रोल और उससे संबंदिश शिकायद वाले लोगों के लिए सोया चेंग्स के सेवन करना बहुत ही जादा फायदे मन्द होता है अगर आप इन चीजों का अपने डाइट में एड करते हैं तो आप प्रोटीन बहुत ही जादा मात्रा मिले पाएंगे आप इन चीजों के लिए सबस्पार में एड करते हैं